Hallelujah. सबको जय मसीह की। स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। डेली वर्ड ऑफ गॉड के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Holy Ghost production को। तो आइए हम मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से आज के पवित्र वचन को पढ़ते हैं, जो कि परमेश्वर के दास प्रेरित अंकुर यूसुफ नरूला जी के द्वारा लिखा गया है। हमारा आज का पवित्र वचन है भरमाए ना जाए। जैसे न्यायों सोलह अध्याय उसकी छह आयत में लिखा, तब दलीला ने शिमशोन से कहा, मुझे बता दे कि तेरे बड़े बल का भेद क्या है और किसी रीति से कोई तुझे बांधकर दबा रख सके। हालेलुया। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने हर एक व्यक्ति को किसी खास मकसद के लिए चुना है। जब वह व्यक्ति उस काम को पूरा करने के लिए परमेश्वर की हजूरी में बना रहता है, तब शैतान उसको भरमाने के लिए उसके पास आता है। अगर वह व्यक्ति उसके भरमाने में आ जाए, तब वह व्यक्ति वो नहीं कर सक पाता जिसके लिए परमेश्वर ने उसको चुना होता है। जिस तरह बाइबल में जब हम शिमशोन के बारे में पढ़ते हैं तो बाइबल बताती है कि शिमशोन बहुत बलवान सामर्थी था और उसने गधे की जबड़े की हड्डी के साथ एक हजार फिलिस्तियों को मार दिया था। परमेश्वर ने शिमशोन को इस्राएलियों को फिलिस्तियों के हाथों से छुड़ाने के लिए चुना था, पर शिमशोन पाप व्यभिचार में गिरा और शिमशोन फिलिस्ती लड़की के साथ प्रेम करने लगा और उसने उससे शादी कर ली, जिससे उसे परमेश्वर को क्रोधित किया, क्योंकि परमेश्वर शिमशोन को फिलिस्तियों के विरुद्ध इस्तेमाल करना चाहता था। और उसी फिलिस्ती औरत ने शिमशोन को भरमाया और उससे उसके बल का राज पूछा और शिमशोन भरमाया गया और उसने अपने बल का राज उसे बता दिया, जिस वजह से फिलिस्तियों ने शिमशोन को पकड़ा और उसे अंधा कर दिया और वह मारा गया। शिमशोन वो काम नहीं कर पाया जिसके लिए परमेश्वर ने उसे चुना था। मेरे प्रियो, बाइबल बताती है कि आदम और हवा को परमेश्वर ने अपनी महिमा के लिए और परमेश्वर की हजूरी में बने रहने के लिए उत्पन्न किया था। परमेश्वर ने उनके लिए अदन में एक वाटिका बनाई कि आदम और हवा उसमें रहे, और परमेश्वर ने उसको कहा कि वाटिका में हर एक वृक्ष का फल खा फल तुम खा सकते हो, पर उस वाटिका के बीच में जीवन के वृक्ष का फल तुम मत खाना। पर बाइबल बताती है कि वह हवा शैतान के द्वारा भरमाई गई। जब हवा को शैतान ने भरमाया था तो यह उसकी हवा के साथ पहली मुलाकात नहीं थी। शैतान रोज आकर हवा से बात करता था। वह अंत में भरमाई गई। जब हवा भरमाई गई तब उसने उस जीवन के वृक्ष में फल को खा लिया था और उसने वह फल आदम को भी खाने के लिए दिया, जिससे परमेश्वर क्रोधित हुआ। फिर परमेश्वर ने आदम और हवा को अदन की वाटिका से बाहर निकाल दिया और वह परमेश्वर से दूर हो गए। मेरे प्रियो, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस सेवकाई को शुरू होने से पहले परमेश्वर ने मुझे किसी न किसी मुसीबत में फंसाए रखना और मैंने हमेशा उस मुसीबत के कारण प्रार्थना में रहना, क्योंकि परमेश्वर जानते थे कि आने वाले समय में यह सेवकाई बहुत बढ़ने वाली है। क्या शैतान उस समय मुझे भूला होगा? नहीं, शैतान ने उस समय अपना पूरा जोर लगाया होगा, लेकिन परमेश्वर की हजूरी में ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताने के कारण मुझे भरमाने नहीं पाया और मैं उसके द्वारा भरमाया नहीं गया। उसका नतीजा आप रोज़ देख रहे हैं कि किस तरह परमेश्वर मुझे अपने कामों के लिए इस्तेमाल कर रहा है और मैं अद्भुत रीति से आशीषित हूँ। हालेलुया। याद रखें, शैतान सोया नहीं है, वो जाग रहा है। वो जानता है कि लोगों को कैसे भरमाया जा सकता है। इसीलिए वह लोग जो परमेश्वर की हजूरी में नहीं रहते, प्रार्थना नहीं करते, ऐसे लोग शैतान के द्वारा भरमाए जाते हैं और वह शैतान के द्वारा भरमाए जाते हैं, जिससे वह जिससे फिर वह लोग वह नहीं कर पाते जिसलिए परमेश्वर ने उन्हें चुना है। इसीलिए मेरे प्रियो, ज़्यादा से ज़्यादा समय प्रार्थना में परमेश्वर की हजूरी में बिताए, ताकि जब शैतान आपको भरमाने के लिए आए तब आप भरमाए ना जाएं और आप वह काम कर सके जिसके लिए परमेश्वर ने आपको चुना है। इस वचन से परमेश्वर आपको आशीषित करे। आमीन। अंगीकार, यह अंगीकार आपकी तरफ से किया जाए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं आपके इस वचन के लिए आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं अंगीकार करती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा समय आपकी हजूरी में व्यतीत करूँगी और शैतान के द्वारा भरमाई नहीं जाऊँगी। प्रभु यीशु मसीह के नाम में आमीन, आमीन। सबको जय मसीह की। God bless you all.